नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में, जहां पे बात करने वाले हैं मारुति ग्रैंड विटारा के ओनर से। आज की इस वीडियो में ownership review आप लोगों के साथ शेयर करेंगे और ये ग्रैंड विटारा का बेस वेरिएंट है, यानी कि सिग्मा वेरिएंट। देख के आपको बाहर से ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि ये बेस वेरिएंट है, क्योंकि गाड़ी के अंदर ओनर ने काफ़ी अच्छा जो काम है वो करा रखा है। आज की इस वीडियो में हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इससे पहले वो कौन सी गाड़ी चला रहे थे, फिर उन्होंने ग्रैंड विटारा क्यों खरीदी और खरीदते टाइम उन्होंने और कौन-कौन सी गाड़ियां इस कंपटीशन में, इस प्राइस सेगमेंट में देखी और कितनी वेटिंग के बाद या कितना प्रीमियम देने के बाद उनको ये गाड़ी मिली है। और अब गाड़ी मिलने के बाद जैसे कि वो इसको लगभग अभी 3000 किलोमीटर चला चुके हैं, तो 3000 किलोमीटर चलाने पे उनको गाड़ी से वो कितने सेटिस्फाई हैं, क्या Positive उनको लगे, क्या Negative लगे, हर एक चीज़ के बारे में यहाँ पे डिटेल्ड में बात करने वाले हैं। सर आपका स्वागत है।
जी सर।
तो आप लगातार 20 साल से मारुति से जुड़े हुए हैं, ये आपकी फोर्थ गाड़ी है मारुति की, आपने जैन से शुरुआत करी थी।
जी। फोर्थ गाड़ी है। जैन से शुरुआत की थी, पहले जैन थी, फिर उसके बाद दो शिफ्ट रही मेरे पास में, डीजल वेरिएंट में थी, और फिर उसके बाद मैं बलेनो लेकर आया, फिर मैं बलेनो के बाद में फिर मैं ये अपनी ग्रैंड विटारा लेकर आया।
हम्म।
और ग्रैंड विटारा भी ये कोई ऐसी मामूली नहीं आ गई है, बड़ी बड़ी तपस्या करने के बाद आई है।
तो जैसे आपने धीरे धीरे टाइम के साथ साथ अपग्रेड करी गाड़ी, तो मारुति पे मतलब आपने मन बना रखा था कि ग्रैंड विटारा ही लोगे या आपने और गाड़ियां भी देखी?
जी जी। और गाड़ियाँ भी देखी हैं, जैसे क्रेटा देखी, टाटा नेक्सन देखी, तो मतलब एक जो विश्वास जुड़ा हुआ होता है वो विश्वास केवल मेरा, मतलब मेरे दोस्त मेरे साथ में थे कि भाई ये ले ले वो ले ले, उन्होंने भी ले रखी है। क्या नाम है, क्रेटा उनके पास में, नेक्सन भी है। बस एक विश्वास जो जुड़ा हुआ है वो मारुति से जुड़ा हुआ है। और मैं कम से कम भी बीस पच्चीस साल से, बीस साल से तो कम से कम मैं मारुति से ही जुड़ा हुआ हूँ।
हम्म।
तो मेरा विश्वास केवल मारुति में था। और फिर उसके बाद में बलेनो के बाद में मैं गया मतलब फ्रॉन्क्स देखने के लिए।
हम्म।
तो फ्रॉन्क्स मुझे जो है जैसे ही मैं पहुंचा वहां पे तो उसका मतलब जो फ्रंट है, फ्रंट बिल्कुल इसके जैसा ही है, आप लोगों ने भी देखा होगा, बिल्कुल सेम ऐसा ही है।
हाँ, पीछे से उसकी लुक अलग है।
हाँ, उसकी पीछे से लुक अलग है। तो भाई बलेनो के बाद में और फ्रॉन्क्स बस देखा तो सेम सी लगी, पर जिस टाइम पे मैं उसमें बैठा तो मुझे ऐसा लगा कि शायद ये बलेनो से भी छोटा स्पेस है इसके अंदर, स्पेस में थोड़ा सा मुझे कम लगी।
हम्म। हम्म।
बस उसकी ट्राई लेते हुए वो मन से उतर गई एकदम।
ठीक है।
फिर जब मन से उतर गई तो बराबर में ये भी खड़ी थी।
हम्म।
अब जब ये खड़ी थी तो जब ये देखी तो मैं कहा भाई हमने तो बस केवल इसका फ्रंट के लुक से ही आए और देखा तो साढ़े दस ग्यारह समथिंग था शायद उसके, हाँ उसका अप्रोक्स ऐसे ही था।
फ्रोंक्स।
और हमने इसका देखा बेस मॉडल में ही, बेस मॉडल में सारी चीज़ें थी इसके अंदर, पुश बटन वगैरह जो भी कुछ मतलब नॉर्मली जो चीज़ चाहिए वो चीज़ थी इसके अंदर।
हम्म। हम्म।
तो हम पहुँचे, अब पहुँचने के बाद में हमने जो बस हिसाब किताब लगवाया, अपने थोड़े बहुत जानने वाले भी थे तो उनसे हिसाब किताब लगवाया, देखा तो ये बस एक डेढ़ लाख रुपया कम से कम बस महंगी थी, बस उससे डेढ़ दो लाख के आसपास।
तो फिर आपने सोचा कि एक डेढ़ लाख रुपए और लगाए जाएं।
हाँ, एक डेढ़ लाख, डेढ़ दो लाख का भाई मुंह नहीं देखना अपना, ठीक है भाई बड़ी गाड़ी है। और हमें ये भी पता था कि भाई टोयोटा में जो है जब तक ये शायद फुल रूप से आई नहीं थी टोयोटा में हाई राइडर के नाम से, तो पहले से ही शोर मच रहा था कि भाई हाई राइडर मिनी फॉर्चूनर के नाम से, और सेम है बिल्कुल, तो बस ग्रिल का फर्क है टोयोटा।
हम्म। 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 बस फ्रंट ग्रिल का फर्क है। मैन्युफैक्चरिंग इस गाड़ी की टोयोटा ही कर रहा है।
हाँ जी जी जी,
तो आपने इस विश्वास पे फिर इस गाड़ी का मन बनाया।
मन बना लिया, पूरा पक्का मन बना लिया कि भाई अब तो ग्रैंड विटारा ही लेकर आनी है। फिर जो अपने जानने वाले थे वो भी फेल हो गए, वो कहने लगे कि जी आठ नौ महीने बाद। फिर हम दूसरे उस पर गए शोरूम पे, शोरूम पे जाने के बाद में जब पता लगता है कि भाई बस लेनी तो अभी है, जब लेने की इच्छा हो जाती है ना फिर नहीं देखा जाता, फिर तो बस जो होना है देखा जाएगा भाई।
तो कितना इंतजार करना पड़ा?
इंतजार तो बस इंतजार क्या, इंतजार तो इस चीज का है <laughs> और कुछ नहीं भैया।
अच्छा।
फिर वहां पे जाके उन्होंने एक तरफ को ले गए, उन्होंने कहा सर अपना जो है थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा देना पड़ेगा इसमें।
हम्म।
मैं कहा भाई बिल्कुल दे दूंगा, पर ये बताइए कि कितने दिन में मिल जाएगी।
हम्म।
कहला जी वन वीक।
अच्छा।
मैं कहा भाई वन वीक मैं कहा आपको दिए, कोई बात नहीं, दस दिन दिए आपको।
तो क्या अमाउंट दिया आपने?
भैया मैं जो है ये समझ लो कि बस मैंने ये शर्त रख दी थी भाई ठीक है आप फिफ्टी थाउजेंड के आसपास अगर इसका लोगे, अगर आप प्रीमियम लोगे तो भाई मैं इसकी ना तो बेस किट लूँगा ना मैं इसका वो लूँगा एक्स्ट्रा वारंटी, तो थोड़ा बहुत मेरे पे भी गनीमत करनी होगी।
प्रीमियम। हम्म।
बस जब चाहिएगी फ्यूचर में मैं करा लूँगा एक्स्ट्रा एक्सटेंड वारंटी वगैरह सब।
तो मतलब वो ये कह रहे थे कि पचास हजार तो प्रीमियम और उससे अलावा एक्सटेंडेड वारंटी, बेसिक किट लेनी पड़ेगी।
हाँ ये हाँ इसके लिए जी ये तो आपको लेनी लेनी पड़ेगी। मगर भाई हाँ जी हाँ जी।
तो मतलब लगभग सत्तर अस्सी हजार के आसपास पहुंचा रहे थे
फिर उन्होंने जो है बस थोड़ा बहुत गनीमत करी, उन्होंने ये नहीं दिया फिर मुझे, फिर वो आके अड़ गए फिर इसके एलोय पे, एलोय लेने पड़ेंगे, एलो लेने पड़ेंगे, एलोय तो आपको भाई साहब लेने लेने पड़ेंगे।
कि एलॉय आपको हमसे लेने पड़ेंगे। हम्म।
मैं कहा भाई ये बाहर तो मैं कहा थोड़ा बहुत कम उसके हैं, करोल बाग से मैं कहा मिल जाएंगे तो ठीक।
हाँ।
तो भैया सैंतालीस हज़ार रुपये के ये मेरे डले और पचास हज़ार रुपये उसमें दिया एक्स्ट्रा प्रीमियम।
हम्म। पंद्रह हजार रुपये अलॉय व्हील में एक्स्ट्रा गए, लगभग पैंसठ हजार रुपये प्रीमियम चला गया।
हाँ जी हाँ जी इसमें डले जी। ये लेने के बाद फिर भी मेरी संतुष्टि नहीं हुई, गाड़ी मेरे पास में आ गई, उनका फ़ोन आ गया गाड़ी आपकी तैयार है आप ले जाइए। दस दिन में उनकी फ़ोन आ गया, मैं अपना पहुंच गया यार दोस्तों के साथ। बस अपना फिर भैया लेके फिर देखा कि भाई इसका टॉप मॉडल कैसा है, बस तुरंत वो वीडियो वगैरह मैं देखता रहता हूँ करोल बाग की, पर मैं तो सीधा करोल बाग ही ले गया भैया।
और फिर अपनी पसंद से काम करा लिया।
और अपनी पसंद से बस थोड़ा सा ये था कि वहाँ पे शोरूम से निकलते हुए वो उनके पेपर वर्क वगैरह उनकी फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए थोड़ा टाइम हो गया, तीन बजे के आसपास हो गया।
तो मैं पहुंच गया वहाँ चार बजे के आसपास। बस जितना काम मेरे पे हुआ वो उतना उन्होंने काम करा, दस ग्यारह बजे तक काम कराया, बल्कि इसमें अधूरा है थोड़ा सा काम।
हम्म।
अब मन बना रहा हूँ एक दिन फिर जाने का, फिर इसमें और, और भी काम है मेरे, दो तीन काम है जो मेरे पसंदीदा रह गए हैं।
हम्म।
बड़ा मन था मेरा ये भी काम होना चाहिए, पर काम अभी अधूरा है इसमें, मैं और दोबारा जाऊंगा, दोबारा करके लेकर आऊँगा।
ठीक है, तो ये सारी तो हो गई आपकी खरीदने की जर्नी।
जी
खरीदने के बाद तीन हज़ार किलोमीटर जैसे अब चलाई है, तो चलाने के दौरान इस गाड़ी के अंदर आपको क्या तो खूबियां लगी और क्या कमियां लगी, वो थोड़ा सा और बताओ।
जी जी जी। इसकी खूब सबसे ब-, पहली बात तो खूबियाँ तो ये है कि भाई मेरा ए-, एक तो इतना बड़ा परिवार नहीं, इतने ज़्यादा यार दोस्त नहीं, वही अपने चार पांच यार दोस्त हैं, घर में फैमिली में मेरे चार पांच फैमिली मेम्बर हैं, तो बिल्कुल ऐसे एकदम ऐसे आ जाते हैं, बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं उन्हें बैठने में।
हाँ।
अच्छा, गर्मियों में मैंने ये ली थी, इसमें रियर एसी भी है, एसी भी इसका बहुत बढ़िया, एकदम फर्स्ट क्लास, कोई दिक्कत नहीं, एसी से भी कोई दिक्कत नहीं।
हम्म।
अपना यहाँ तो हो गया इसकी खूबियाँ। फिर इसका एक, उम, बहुत ज़्यादा मतलब बेस जो है इसका व्हील बेस ऊंचा है थोड़ा सा एक, जी जी ये भी अच्छा है।
हम्म। ग्राउंड क्लियरेंस अच्छी है,
कहीं पे भी जैसे देखो, अ, थोड़ा बहुत हम गांव से भी, अ, मतलब बिलोंग करते हैं, तो वहाँ पे भी कोई, अब बलेनो थी, वह बलेनो कभी कभार नीचे से लग जाती थी, इसमें कोई ऐसा नहीं है दिक्कत, अपने ये निकल जाती है बहुत आराम से।
समस्या नहीं है, स्पीड ब्रेकर पे आराम से निकल जाती है बिना टच हुए।
जी जी, तो गड्ढों में भी आराम से, बहुत आराम।
ठीक है, गड्ढों में भी आराम से। सस्पेंशन कैसा?
सस्पेंशन अच्छा है, सस्पेंशन भी ठीक है इसका, हम ब्रेकिंग भी अच्छी है।
ब्रेकिंग हाई स्पीड पे?
हाई स्पीड पे देखो एक बार थोड़ा सा मैंने देखा कि जैसे, अ, भाई हम जैसे जा ही रहे थे, लैंसडोन वगैरह जा रहे थे, तो ये 130 140 के आसपास चल रही थी गाड़ी, और बस देख रहे थे एक बार थोड़ा सा ऐसे ही करके, तो जब ब्रेकिंग लिए तो ब्रेकिंग में थोड़ा बहुत मुझे डाउट हुआ इसके में, पर बाकी कंट्रोल अच्छा है, कोई ऐसी बात।
हम्म। हम्म। कहने का मतलब ये है कि जब गाड़ी 120 से ऊपर जाती है तब थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लूज होता है।
हाँ हम्म हम्म हाँ, बस थोड़ा सा लूज है बस।
120 तक सही है, उससे ऊपर फिर थोड़ा रिस्क है।
हाँ, 120 तक ठीक है, एक हाँ जी जी जी, ये देख लिया मैंने इस गाड़ी में। तो फिर उसके बाद देखो 120 बहुत ही स्पीड हो जाती है, ये तो मैं नहीं कहूँगा कि 120 से ऊपर किसी को चलानी चाहिए या नहीं, पर बाकी इमरजेंसी है ठीक है, 100 120 चल जाता है, कोई नहीं।
हम्म।
पर उस टाइम पे हमने देखी थी, हमने तो चेक करने के मूड में थे अपना, अ, 140 के आसपास जब ब्रेकिंग लिए, जैसे गड्ढे आ रहे थे तो ब्रेक लिए, तो उसमें थोड़ा बहुत मैंने देखा इसमें कि ब्रेकिंग थोड़ा सा।
ठीक है, रात के टाइम में चलाई है आपने गाड़ी?
रात के टाइम में चलाई, रात के टाइम में थोड़ा सा इसका एक माइनस ही पॉइंट बोलूँगा मैं, एक सबसे बड़ी बात है इसके हेडलैम्प।
हम्म। हम्म।
हेडलैम्प इसके देखो, जो चीज़ जहाँ पे शोभा करती है वो वहीं पे ही होनी चाहिए।
ठीक है।
इसके डीआरएल ऊपर दे दिए, हेडलैम्प इसके नीचे दे दिए, जो चीज़ जहाँ होनी चाहिए वो चीज़ वहीं होनी चाहिए इसके।
हम्म।
अच्छा, मैं करोल बाग गया तो वहाँ पे जाने के बाद में इसके हेडलैम्प 1600 वाट में डलवाए, तो सबसे पहली बात तो जो कंपनी फिटेड आए थे वो तो बिल्कुल भी नहीं ऐसा कोई भी रोशनी दे रहे थे, ना ही दिखाई दे रहा था, ना कुछ ऐसा, इतना ज़्यादा नहीं जो होनी चाहिए।
हम्म हम्म।
जिसमें कि जब मैं बलेनो कार चला चुका हूँ, बलेनो का तो इतना इतना डीपर इतना हाई है कि मैं यूँ कह रहा हूँ सामने वाला अंधा हो जाता था बिल्कुल। हाँ, बहुत बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बात थी।
मतलब थ्रो बहुत अच्छा था हेडलाइट।
तो फिर उसके बाद में मैंने इसके 1600 वाले हटवा के फिर मैंने इसमें 2200 वाट के डलवाए।
हम्म।
2200 वाट के कुछ कर रहे हैं, पर वो देखता हूँ मैं कि वो ज़्यादा मतलब ज़मीन का ज़्यादा दिखा रहे हैं, मतलब लंबी लाइट नहीं लगाते हैं वो।
हम्म।
तो मुझे थोड़ा सा यही लगा कि जैसे अगर जो इसकी जहाँ लाइट होनी चाहिए थी अगर वहाँ लाइट होती तो शायद इसकी मतलब रोशनी भी ठीक ही लगती। और हाँ, हेडलाइट से खुश नहीं है बिल्कुल।
कुल मिला के बात यह है कि हेडलाइट से आप खुश नहीं हो, अलग से पैसे खर्च करके भी संतुष्टि नहीं आ रही है, है ना?
जी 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 जी, बस थोड़ा सा यहीं पे ही आके गाड़ी उतरती है मन से, नहीं बाकी बाकी तो मतलब सिटिंग में भी और Mileage में भी, Mileage में भी मैं Mileage की भी बात बताऊं, Mileage में जैसे हमने भाई टू आर पी एम में और 80 की स्पीड से जैसे लेके चले, तो मैंने खुद इसका अब शो तो नहीं करा इसने डिस्प्ले पे, पर इसने 20 का एवरेज निकाला।
हम्म। हाँ हाँ। ठीक है।
और इसमें सवारी भी मतलब इसमें जो हमारे परिवार के पांच मेंबर भी बैठे हुए थे, तो अच्छा Mileage निकाला, 20 का एवरेज निकाला इसने।
हम्म। तो मतलब जो आप गाड़ी को अस्सी पिचासी की स्पीड में मेंटेन करके चलाते हो तो बीस तक का Mileage देती है।
जी, 20 तक का Mileage और टू आर पी एम होने चाहिए।
हाँ, दो हज़ार आरपीएम पे, उससे ऊपर नहीं चलाई।
हाँ हाँ, 2000 आरपीएम के आसपास, उससे ऊपर नहीं।
और जब हाँ।
एक एक बार दोस्तों के साथ में, अब जब जैसे मैं बता रहा हूँ, तो जब जा रहे थे हम तो तब भी देखा हमने, खींच के देखी गाड़ी, रफली चलाई तो रफली में ऐसा भी नहीं है ये 11 पे भी पहुंच गई थी।
हम्म।
<laughs> हाँ बिल्कुल आधा भी हो गया, ऐसा भी नहीं है।
आधा हो गया लगभग। हम्म।
तो रफली चलाओगे तो मतलब ऐसा ही है।
तो मतलब जो बंदे लेने का प्लान कर रहे हैं तो ये उनके लिए बिल्कुल क्लैरिटी है कि अगर वो प्यार से चलाएंगे,
हम्म हम्म बिल्कुल प्यार से चलाएंगे तो 20 प्लस एवरेज, खींच के चलाएंगे तो फिर तो फिर तो दिक्कत है जी।
और अगर खींच के चलाएंगे ग्यारह बारह।
हाँ, ग्यारह बारह के आसपास आ जाएगा इसका।
ठीक है। अच्छा, जैसे आप बता रहे हो कि आपने फुल लोड पे भी गाड़ी चलाई है, मतलब कि पांच बंदे बिठा के, पांच बंदे बिठा के जब आपने गाड़ी चलाई तो उस टाइम पर आपको इसका जो पावर पिकअप है वो कैसा लगा?
जी हाँ, पावर पिकअप स्टार्टिंग में अच्छा है, बढ़िया है, पर जैसे फ्लो में गाड़ी चल रही है, फ्लो में गाड़ी चल रही है और चलने पे एक अचानक एकदम से हम ओवरटेक या किसी को करने लगे तो उस टाइम पे मुझे कुछ लगता है कि उस टाइम पे थोड़ा सा पावर इसकी कम दिखाई देती है।
हम्म।
मतलब डाउन लगाना पड़ जाता है गियर का, डाउन लगा के जब पार करनी पड़ती है गाड़ी, जब पास होती है।
हम्म। तो तब थोड़ा वहाँ पे लैग है।
हाँ, तब वहाँ पे लगता है कि भाई हाँ, या तो इसकी पावर कम है या फिर इसकी बॉडी ज़्यादा बड़ी होगी, इंजन छोटा हो गया, तो ऐसा तो इंजन भी नहीं है इतना छोटा, इंजन भी काफ़ी है इसका, तो थोड़ा सा वहाँ पे पावर की वहाँ पे ज़रूरत पड़ती है इसमें।
हाँ, टॉर्क कम रह जाता है।
हाँ, टॉर्क थोड़ा सा कम है, ये है।
ठीक है। तो ओवरऑल जो प्रोडक्ट है उसमें आप क्या कहना चाहोगे, अगर किसी का बजट बारह तेरह चौदह लाख रुपए का है, ठीक है, और इस बजट में आके लोग काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं कि नेक्सॉन लूँ, एक्सयूवी तीन सौ लूँ, या फिर क्रेटा खरीदूँ, या फिर कुछ और खरीदूँ, तो फिर क्या लेना चाहिए आपके हिसाब से?
हम्म हम्म जी। जी। हम्म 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 हम्म। भाई मेरे हिसाब से तो देखो, अगर हुंडई की गाड़ी देखते हैं भाई, ज़्यादा मतलब एक्सपेंसिव है, देखते भी हैं हम, साथ के दोस्त पे अभी क्रेटा भी है, तो उस तरीके का अभी तक उस वो भी हमने इस तरीके से चला के देख ली, उसने भी इस तरीके से मतलब एवरेज नहीं निकाला गाड़ी ने।
हम्म। हम्म।
तो गाड़ी तो एवरेज के हिसाब से भी और स्पेस के हिसाब से भी और मतलब पावर के हिसाब से भी अपना ठीक है गाड़ी, कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी में। अगर बारह साढ़े बारह लाख तक का, तेरह लाख तक का अगर किसी का बजट है तो इससे ऊपर गाड़ी नहीं है।
ठीक है।
मतलब बड़े सेगमेंट में, छोटे से बड़े सेगमेंट में आ जाती है, तो इससे बढ़िया गाड़ी मैं नहीं जानता कि भाई हाँ, मैंने भी खूब सर्च किया है जब उसके बाद गाड़ी लेकर आया हूँ। गाड़ी में गाड़ी में मैं भी कम से कम भी बीस पच्चीस साल से हूँ, पर बहुत मतलब एनालाइज करके जब मैं पहुँचा हूँ यहाँ।
हम्म। तो एक चीज़ मैं और पूछना चाहूँगा आपसे, जैसे पिछले बीस साल से आप मारुति की गाड़ियाँ यूज़ कर रहे हो, तो वो जो मारुति के साथ विश्वास है, वो विश्वास किस चीज़ का है, मेंटेनेंस का या फिर आफ्टर जब मतलब चलाने के बाद, पुरानी होने के बाद बेचते हो गाड़ी तो उसकी एक अच्छी वैल्यू मिल जाती है?
जी। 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 बिल्कुल सही बोल रहे हो आप भी। एक तो सबसे पहली बात, हमारे क्षेत्र में ही इसका शोरूम है,
हम्म।
कहीं दूर नहीं जाना पड़ता और सारी मतलब फैसिलिटी मुझे यहीं पे मिल जाती है, प्रोवाइड यहीं हो जाती है, और एक विश्वास जुड़ा हुआ है।
हम्म। हम्म।
अभी तक का कोई गाड़ी ने भाई देखो, गाड़ी पुरानी भी रखी है, स्टार्टिंग में पुरानी भी रखी है, फिर उसके बाद मैं स्विफ्ट से फिर नई भी लेता हुआ आया हूँ, तो नहीं तो कोई ऐसा वो दिखाते नहीं है, कोई भी एक्सपेंसेस कोई ऐसा ऐसा है ही नहीं उसके अंदर, ना उन्होंने दिखाया कोई पाँच चार चार पाँच पाँच साल में मैंने गाड़ी निकाल दी, तो उन्होंने चार चार पाँच पाँच साल में तो कोई भी मतलब खर्चा वगैरह कुछ नहीं दिखाया, ना कुछ, बस बिना एक सर्विस का तो खर्चा आया है और कुछ नहीं।
हम्म।
जहाँ तक के उसके तो अभी मतलब गाड़ियों के टायर भी नहीं डले थे, मतलब पाँच साल में इतनी मेरी चलती भी नहीं है गाड़ी।
रनिंग कम है आपकी,
हाँ, रनिंग कम है मेरी, मतलब वही है चार साल में पाँच साल में चालीस चला दी, पैंतालीस चला दी, पचास चला दी।
और फिर मन भर गया तो निकाल दी।
हाँ जी बिल्कुल।
तो इसलिए ये है कि मारुति के अच्छे पैसे मिल जाते हैं।
हाँ हाँ, और फिर उसके बाद में ये भी बात आप ठीक कह रहे हो, फिर चलाने के बाद में पैसे भी ठीक मिल जाते हैं। बस भाई ठीक है, इसकी भाई मार्केट वैल्यू अच्छी है, तो अपना नई गाड़ी में बैठते हुए आ रहे हैं भाई, अच्छे अच्छे पैसे मिल जाते हैं।
हाँ। हम्म। अपग्रेड करते हुए।
पैसे मिलने के बाद में उसका दिया, तुरंत अपनी नई आ गई, अपनी नई गाड़ी में बैठ जाते हैं।
ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो एक ownership review सर ने शेयर करा, इसमें एक एक चीज़ आपको बिल्कुल खोल के बताई है, जो इनको लगा वो इन्होंने बिल्कुल सच सच आपके सामने रखा। गाड़ी में इनको ब्रेकिंग की कमी लगी कि एक स्पीड पे जाने के बाद कॉन्फिडेंस लूज होता है, वो बताया। हेडलाइट की समस्या लगी, वो बताया। लेकिन ओवरऑल जो और फीचर्स हैं जैसे कि एसी की क्वालिटी या कंफर्ट, इन सब चीज़ों में भी इन्होंने बताया गाड़ी पॉजिटिव है। हेडलाइट का इशू काफ़ी बड़ा है, गाड़ी के अंदर अपग्रेड होना चाहिए, कोई मामूली अमाउंट नहीं है कि पाँच लाख रुपए की गाड़ी है, क्योंकि वैगनार भी खरीद के हम लाएंगे तो वैगनार, वैगनार के हेडलाइट का थ्रो इससे अच्छा है और अमाउंट उससे हम दुगना दे रहे हैं, तो ये सारी बातें थी आज की इस वीडियो में।
जी। जी। दुगना दे रहे हैं।
कैसी लगी आपको ये वीडियो जरूर बताइएगा कमेंट करके। कोई आपके डाउट है तो वो भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल आज वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच.